रूत अध्याई एक जिन दिनों में नाई लोग न्याई करते थे उन दिनों में देश में अकाल पड़ा, तब यहुदा के बेतलहेम का एक पुरुष अपनी स्त्री और दोनों पुत्र को संग लेकर मुवाप के देश में परदेशी होकर रहने के लिए चला, उस पुरुष का नाम एलीमलेक और उसकी पत्नी का नाम नाउमी और उसके दोनों बेटे के नाम महलोन और किल्योन थे, यह एपराती अर्थात यहुदा के बेतलहेम के रहने वाले थे, और मुवाप के देश में आकर वहा रहे, और नाउमी का पती एलीमलेक मर गया, और ने एक-एक मुवाबिन बेहली, एक स्त्री का नाम तो और उर्पा था, और दूसरी का नाम रूत था, फिर वे वहाँ कोई दस वरश रहे, जब महलोन और किल्योन दोनों मर गये, तब नाउमी अपने दोनों पत्रों और पती से रहित हो गये, तब वहाँ मुवाप के उस देश से अपने दोनों बहो समेत लवड जाने को चली, तब वहाँ अपनी दोनों बहो समेत उस थांत से जहा रहती थी निकली, और वे यहुदा देश को लवड जाने का मारग ले लिया, तब नाउमी ने अपनी दोनों बहो से कहा, तुम अपने-पने मै के लवड और जैसे तुमने उनसे जो मर गये है और मुझसे भी प्रिति की है वैसे ही यहोवा तुम्हारे उपर कुर्पा करें यहोवा ऐसा करे कि तुम फिर पत्ति करके उनके घरों में विश्राम पाओ तब उसने उनको चूमना और वे चिला-चिला कर रोने लगी और उससे कहा निश्चय हम तेरे संग तेरे लोगों के पास चलेंगे नाओमी ने कहा हे मेरी बेटियो लड़ जाओ तुम क्यों मेरे संग चलो क्या मेरी कोख में और पुत्र है जो तुम्हारे पती हो हे मेरे बेटियो लड़ कर चली जाओ क्योंकि मैं पती करने को बुठी हूँ और चाहे मैं कहती भी कि मुझे आशा है और आज की रात मेरे पती होता भी और मेरे पुत्र भी होते तो भी क्या तुम उनके सयाने होने तक आशा लगाए ठाहरी रही ती और उनके निमित्त पती करने से रुखी रही ती है मेरे बेटियो ऐसा नहो क्योंकि मेरा दुख तुम्हारे दुख से बहुत बढ़कर है देखो यहवा का हाथ मेरे विरुद्ध उठा है तब विर फिर से उठी और और उर्पाने तो अपनी सास को चूमा परंतुरूत उससे अलग नहोई तब उसने कहा देख तेरी जिठ अधाने के पीछे लट जाँ रूत बोली तू मुझे से यह बिंती न कर कि मुझे अत्याग वा छोड़कर लट जाँ क्योंकि जिधर तू जाए उधर मैं भी जाऊंगी जहां तू तू ठिके उहां मैं भी तिकूंगी तेरे लोग मेरे लोग होगे और तेरा परमेश्वर म मैं भी मरूगी और वही मुझे मिट्टी दी जाएगी। यदि मुत्यु छोड और किसी कारण मैं तुछ से अलग हो जाओ, तो यहवा मुझसे वैसा ही बरन उससे भी अधिक करे। नगर में उनके कारण धूम मची। और स्त्रिया कहने लगी, क्या यह नाओमी है। उसने उससे कहा, मुझे नाओमी न कहो, मुझे मारा कहो, क्योंकि सर्वशक्तिमान ने मुझको बड़ा दुख दिया है। मैं भरी भूरी चली गई थी, परन्तु यहवा ने मुझे छूची करके लवटाया है। सो जबकि यहवा ही ने मेरे विरुद्ध साक्षी दी और सर्शक्तिमान ने मुझे दुख दिया है, फिर तुम मुझे क्यों नाओमी कहती हो। इस परकार नाओमी अपने मुवबिन बहुरूत के साथ लवटी, जो मुवब देश से आई थी और वे जो कटने के आरंभा के समय बैथल हैं में पहुची। झालँ झालँ झाल एल, यो मुझे देश भी औरी तुम हो। इस दूग जड़ता हैं में झाल झालँ झाल झालँ हो।